जय माता दी। छठ पूजा कब है 2024 में? छठ पूजा का जो विशेष महत्व होता है, कहते हैं छठ पूजा की तारीख खरना से छठ पूजा कौन कौन सी तिथि पर है और संपूर्ण जानकारी छठ पूजा 2024 नवंबर में कब है, 5 या 6 नवंबर की छठ पूजा दीपावली के षष्ठमी दिन तिथि से शुरू होने वाले पर्व है। ये हर साल छठ पूजा 5 नवंबर से नहाए खाए के साथ शुरू होगी। इसके बाद छठ पूजा पर्व जो है 4 दिनों तक चलते हुए खरना संध्या अर्ध प्रातःकालीन अर्ध के साथ 8 नवंबर को समाप्त हो जाएगी। छठ पूजा पर अगर आप घर जाने पर बहुत सारी पूजा विधि विधान होते हैं और कहते हैं मुख्य तिथि जरूरी जान लेनी चाहिए। आइए छठ पूजा की डेट और सही तारीख पूजा विधि जानेंगे। जो कि छठ पूजा जो महापर्व है वो बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड राज्यों में जैसे विशेष महत्व रखने वाले पर्व हैं। दीपावली के बाद से ही छठ की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। छठ व्रत रखने वाले लोग ज़्यादातर लोग अपने घर जाकर इस महापर्व में शामिल होते हैं। अगर छठ पूजा के विशेष महत्व का अंदाजा इसी बात से लगाया जाता है कि छठ पूजा पर घर में बहुत सारी तैयारियां की जाती हैं। घर की महिलाएं अपने लिए साग श्रृंगार और सारी सामग्री न्यू ही खरीदी जाती है। कहते हैं छठ पूजा की विशेष तिथियों पर विशेष विशेष कार्य किए जाते हैं और यही जानेंगे छठ पूजा का महत्व। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना। अगर वीडियो पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। जो कि छठ पूजा एक बहुत ही कठिन व्रत होता है, जो 4 दिवसीय छठ पूजा में लोग अपने परिवार के लिए सुख समृद्धि, बच्चों की लंबी दीर्घ और उम्र बढ़ाने के लिए स्वस्थ जीवन की कामना करते हैं। इस व्रत में सूर्य की पूजा की जाती है, जिसमें हमें जीवन की सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। छठ पूजा में लोग बहुत सारे नियमों का पालन करते हैं। छठ पूजा मुख्य रूप से बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड में मनाई जाती है। यहाँ छठ पूजा का बहुत बड़ा विशेष महत्व होता है। लोग अपने परिवार की खुशहाली के लिए ये व्रत करती हैं, जो घर की महिलाएं होती हैं। पहला व्रत जो कि 5 नवंबर से शुरू हो जाएगा, ये 4 दिवसीय छठ पर्व है। इस छठ पर्व पर मुख्य रूप से षष्ठमी तिथि को मनाया जाता है। छठ महापर्व की शुरुआत नहाए खाए के साथ होती है। 4 दिवसीय उत्सव में व्रत और पूजा शामिल है, जिसकी शुरुआत नदी स्नान में होती है। पहले दिन बढ़ती नदी में स्नान करके भात, कद्दू की सब्जी और सरसों का साग खाते हैं। दूसरे दिन खरना होता है, जहां शाम को गुड़ की खीर बनाकर Chhath Maiya को भोग लगाया जाता है और पूरा परिवार प्रसाद ग्रहण करता है। तीसरे दिन छठ का पर्व मनाया जाता है, जिसमें अस्त्र होते ही Surya ko ardh दिया जाता है। छठ के चौथे दिन यानी अंतिम दिन षष्ठमी तिथि को उगते सूर्य को अर्घ देकर छठ पर्व का समापन होता है। ये त्यौहार सूर्यदेव और छठी मैया को समर्पित है और उनके ऊपर आभार व्यक्त करने के लिए मनाया जाता है। नहाए खाए से लेकर उगते सूरज को अर्घ देने तक छठ पर्व प्रत्येक दिन महत्वपूर्ण है और इसे श्रद्धा और भक्ति के साथ मनाया जाता है, क्योंकि जो छठ पूजा की तिथियां हैं बहुत ही खास होती हैं। जानेंगे नहाए खाए जो पाँच नवंबर छठ पूजा के पहले दिन श्रद्धालु यानी जो महिलाएं होती हैं नदी या तालाब में स्नान करते हैं और केवल शुद्ध और सात्विक भोजन ग्रहण करते हैं। ऐसे में छठे दिन जो खरना होता है, दूसरे दिन व्रती दिन भर निर्जला उपवास रखती हैं। शाम को पूजा के बाद प्रसाद के रूप में खीर, रोटी और फल खाए जाते हैं। यही संध्या अर्ध सात नवंबर तीसरे दिन व्रती जो है सूर्य अस्त के समय नदी या तालाब के किनारे जाकर सूर्य देव को अर्घ देते हैं। ये अर्घ दूध से दिया जाता है। ये छठ पूजा का सबसे महत्वपूर्ण दिन होता है। जो प्राचीन काल अर्घ देते हैं वो आठ नवंबर चौथे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है, जिसके बाद व्रती अपना व्रत तोड़ते हैं और प्रसाद वितरण करते हैं। कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में प्रसाद वितरण करना चाहिए। यही महिलाएं अर्घ देती हैं, कच्चे दूध से अर्घ दिया जाता है, अपने छाछ में फल सारी चीज़ें फलार रखकर ये सूर्य को अर्घ देती हैं। तालाब या नदी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ दिया जाता है। कहते हैं बहुत बड़ी मान्यता है, मन चाही इच्छा पूरी होती है जो छठ पूजा करते हैं। यही छठ पूजा का जो प्रसाद है वो विशेष होता है। कौन सा होता है छठ पूजा में? ठेकुआ, मालपुआ, चावल के लड्डू, फल और नारियल का प्रसाद के रूप में वितरण किया जाता है। सबसे पहले ये सारी चीज़ें सूर्य देव को, छठी मैया को अर्पित की जाती हैं और कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ये प्रसाद वितरण करना चाहिए। अगर जिनसे भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में प्रसाद वितरण होता है उतना ही फल की प्राप्ति होती है। और जो श्रद्धा भक्ति साधना के साथ अगर Chhath Maiya के व्रत को करता है उसकी मन चाही इच्छा पूरी होती है। जो चाहते हैं संतान से संबंधित, दीर्घ आयु से संबंधित वो सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। अगर संतान प्राप्ति के लिए व्रत किया जाता है छठी मैया का, जो कि छः दिन दीपावली के छठे दिन से प्रारंभ होता है। नारियल और इसमें चुनरी का बहुत बड़ा महत्व होता है। फलार से ये व्रत किए जाते हैं। निर्जला व्रत रखती हैं जो भी माताएं तालाब या नदी में स्नान करती हैं और वहीं पर सूर्य उगते हुए सूर्य को भी अर्घ दिया जाता है और शाम के संध्या काल के समय भी अर्घ दिया जाता है। इस तरह से तीन दिन की पूजा संपन्न करने के बाद मांग में ऑरेंज कलर का लंबा सिंदूर लगाती हैं अपने पति की दीर्घ आयु के लिए। यही तालाब में खड़े होकर सूर्य से अर्घ देती हैं, सूर्य को नमन करती हैं, सूर्य से प्रार्थना करते हैं। ये सूर्य देव के लिए व्रत किया जाता है और सूर्य देव की ही पूजा की जाती है Chhath Maiya में। और ये व्रत बहुत ही शक्तिशाली व्रत होता है। जो भी बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड में ये व्रत करते हैं उनकी मनचाही इच्छा पूरी होती है और बहुत सारी महिलाएं इस व्रत को संपन्न करती हैं। कुछ अलग कुछ नया फिर लेकर आते हैं, तब तक के लिए जय माता।